हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम Honey Singh और मेरे यूट्यूब चैनल Gypsy Explorer पे आपका बहुत बहुत वेलकम है। मैं आपसे बात करने वाला हूँ ट्रैवलिंग के ऊपर, हिस्ट्री के ऊपर, टूरिज़्म के ऊपर। तो मैं अपनी शुरुआत करने वाला हूँ आपके साथ Karnataka स्टेट से, और मैं चाहता हूँ कि Karnataka स्टेट की जितनी भी एक्सप्लोर और अनएक्सप्लोर प्लेसेस है उनको मैं आपके साथ शेयर करूँ, डिटेल में आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ, हिस्ट्री के बारे में, ट्रैवलिंग के बारे में हम डिटेल में बात करें। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगा Karnataka के ऊपर। इसकी मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको दे दूँ। Karnataka के साउथ Indian state है जो बाकी की इंडियन साउथ Indian state के साथ अपना बॉर्डर शेयर करती है, जैसे Kerala, Tamil Tamil Nadu, Telangana, Andhra Pradesh और उसके अलावा ये Maharashtra और Goa के साथ अपना बॉर्डर शेयर करती है। Karnataka का बेसिक मतलब है करु नाडु। बेसिकली दो वर्ड से बना है, करु और नाडु, जिसको हम कह सकते हैं the elevated land. Karu mean एक हाइट एलिवेटेड और नाडु मीन लैंड। एक एलिवेटेड लैंड को Karnataka बोला जाता है। तो ये हो गया इसका जोग्राफिकल मतलब। इसके बहुत सारे हिस्टोरिकल मतलब हैं, वो आपको मैं ट्रैवलिंग के साथ साथ अगले वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो अभी एक छोटा सा ब्रीफ में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। Karnataka बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है, तीन रीजन में डिवाइड किया जाता है। एक उसका coastal रीजन, जिसको हम बोल सकते हैं कि जिसको हम Karavali बोलते हैं उस लैंग्वेज में, जितनी भी Karnataka का जो coastal area है। तो जैसे हम कोस्टल की एरिया से नॉर्थ सॉरी ईस्ट की तरफ से ट्रैवल करते हैं तो जो लैंड है वो थोड़ी सी उठनी शुरू हो जाती है। वो इतनी उठ जाती है वो फाइनली Western Ghats का शेप ले लेती है। बाद में Western Ghats में जितनी भी हाईएस्ट पीक हैं उधर से हम अगर फिर ईस्ट को मूव करें तो वो धीरे धीरे नीचे आती आती एक पैरेलल स्पेस में आ जाती है। एंड उस पैरेलल स्पेस को हम Byaluseema रीजन बोलते हैं। Byaluseema रीजन Deccan Plateau का एक पार्ट है। इसको मैसूर प्लेट्यू भी बोला जाता था एक टाइम पे, आज भी बोल बोला जाता है तो, लेकिन आज के टाइम पे Byaluseema का नाम दिया जाता है इसको। तो ये वाली लैंड सी लेवल से 900 मीटर की हाइट पे आके प्लेन हो जाती है। एंड उस लैंड पे बहुत छोटे छोटे हिलॉक्स हैं, उसके बारे में आपको मैं आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। और मेरा जो टॉपिक होगा ये इन्हीं तीन पार्ट्स में डिवाइड होगा। सॉरी, मैं आपको एक दोबारा बोल दूँ, एक पार्ट मैंने मिस कर दिया। एक तो coastal area हो गया जिसको हम Karavali रीजन बोलते हैं Karnataka का। और जैसे ही हम Karavali रीजन से, coastal रीजन से ईस्ट की तरफ आते हैं तो ज़मीन उठने लगती है। उस उठी हुई ज़मीन को बेसिकली जो Western Ghats Karnataka से पास करते हैं, Western Ghats के ऊपर भी एक अलग टॉपिक मैं आपको वीडियो के साथ शेयर करूंगा। जो जो Karnataka का Western Ghats है उसकी एक फेमस जो पहाड़ियाँ हैं, कुद्रेमुख हो गया, मुलयानगिरी हो गया, उसी रेंज में आती हैं और उस Western Ghats के एरिए को Malenadu बोलते हैं। जैसे हम Malenadu की से और ईस्ट की तरफ आते हैं तो एक प्लेन्स आ जाते हैं। वो बेसिकली प्लेन्स सी लेवल से 500 मीटर से हाइट के हाइट से लेके 900 मीटर, 1000 मीटर की हाइट तक उठे हुए हैं। उस एरिए को हम बोलते हैं Byaluseema. तो बेसिकली Karnataka के तीन रीजन है, Karavali रीजन, Malenadu रीजन और Byaluseema रीजन। सबसे बड़ा रीजन Byaluseema रीजन है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन उसी एरिया में रहती है। और उसके अलावा Karnataka का एरिया कितना है, लगभग छः सॉरी दो lakh ninety one thousand kilometre square इसका एरिया है। साढ़े छः करोड़ लगभग इसकी पॉपुलेशन है। अगर हम Karnataka के क्विक फैक्ट्स की बात करें तो Karnataka का area around one lakh ninety one thousand kilometre square है। India की ट्वेंटी एट स्टेट्स में से इसका सिक्स्थ रैंक है एरिया वाइज, और ये India के टोटल लैंड का six percent six percent portion है। अगर हम इसको किसी कंट्री के साथ कंपेयर करें तो इंडोनेशिया और Karnataka का एरिया ऑलमोस्ट सेम है। पॉपुलेशन की बात करें तो Karnataka की पॉपुलेशन 6.5 करोड़ है, मीन सिक्सटी फाइव मिलियन, और इसका एरिया 28 स्टेट्स में से एट्थ रैंक में आता है। और अगर किसी कंट्री के साथ हम इसको कंपेयर करें तो इसका पॉपुलेशन, Karnataka का पॉपुलेशन फ्रांस के पॉपुलेशन के ऑलमोस्ट इक्वल है। अगर हम Karnataka के लैंग्वेज की बात करें तो यहाँ की official language Kannada है, और Kannada के अलावा जहाँ और भी बहुत सारी लैंग्वेज बोली जाती है, जितनी भी Karnataka की नेबरिंग स्टेट्स है उस लैंग्वेज का काफ़ी काफ़ी बोली जाती है Karnataka में। जैसे Konkani हो गया जो Goa में बोली जाती है, तो Karnataka और बॉर्डर, Goa के बॉर्डर के बीच में जो लोग रहते हैं वो Konkani बोलते हैं। Marathi बोली जाती है, Tulu लैंग्वेज बोली जाती है। Tulu language basically Karavali region में बोली जाती है। और उसके अलावा जहाँ पर कुर्ग एरिया में कुर्गी लैंग्वेज बोली जाती है, जिसको हम कोडुगो भी बोलते हैं, Beary बोली जाती है उसी क्षेत्र में। एंड काफ़ी ऐसे गांव हैं जहाँ पर Sanskrit यूज़ होती है। एग्जाम्पल के तौर पे एक होसाहली गांव में आप चले जाओ तो आपको हर जगह Sanskrit बोलने वाले लोग मिलेंगे। उसके अलावा मलयाली, Tamil, Telugu, ये सब लैंग्वेज इक्वली, Urdu भी बोली जाती है जहाँ पर इक्वली बोली जाती है। तो मैं इतना ब्रीफली Karnataka के बारे में अभी एक्सप्लेन नहीं करूँगा। आने वाले जो वीडियो होंगी Karnataka के ऊपर, जैसे हम्पी के ऊपर, चिकमंगलूर के ऊपर, तो उस वीडियो के साथ रिलेट करके हम Karnataka की जितनी भी हिस्ट्री है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, यहाँ के डिस्ट्रिक्ट हो गया, जहाँ की नदियाँ हो गया, उसके बारे में हम धीरे धीरे डिस्कशन करेंगे, क्योंकि एक वीडियो में तो Karnataka के बारे में डिस्कशन नहीं हो सकती, पूरा वीडियो बहुत घंटों लंबा हो जाएगा। तो अभी इस वीडियो में इतना ही।
अभी मेरा वीडियो आपको रेगुलर मिलेगा और सारे वीडियो Karnataka के ऊपर होंगे। Karnataka में कौन-कौन से अच्छे ट्रैकिंग स्पॉट हैं, कौन-कौन सी मस्ट विजिट प्लेस हैं, कौन-कौन सी प्लेसेस सिर्फ और सिर्फ हाइप ही है, उसमें जाने में इतना कुछ फ़ायदा नहीं है, और कौन-कौन सी यहाँ के जितने भी एम्पायर है, एम्पायर से रिलेटेड जितनी भी प्लेसेस हैं, सब कुछ आपके साथ में शेयर करूँगा। जो मेरे पास वीडियोस हैं वो आपके साथ में शेयर करूँगा। जो वीडियोस नहीं है उसको मैं आपको अपना एक्सपीरियंस के साथ बताऊँगा। तो थैंक यू। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.